शीर्ष नेतृत्व से मैंने अपेक्षा की थी कि मैं लगभग पांच वर्षों से 2019 में चुनाव हारने के बाद से लगातार अपने क्षेत्र में सक्रिय हूं और मुझे हक मिलता है, मेरा हक बनता है यहां से चुनाव लड़ने का। लेकिन Shivsena ने दबाया और हम दबते चले गए और आखिरकार आज दृश्य ये है कि हम पूरी तरह से उस Shivsena के सामने सरेंडर हो गए हैं जिसकी अपनी कोई अब वक़्त नहीं रह गई है।
मुंबई में उत्तर पश्चिम लोकसभा की सीट 2014 में Shivsena ने जीती, 2019 में Shivsena ने जीती, तो 2024 में यह तय हुआ कि महाविकास आघाड़ी की तरफ से Shivsena उद्धव बाला साहब ठाकरे के उम्मीदवार अमोल भैया कीर्तिकर चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस पार्टी को यदि लगता तो कांग्रेस पार्टी जरूर उस पर विचार करती, लेकिन कांग्रेस ने सहमति से बात माना कि हाँ आपका अधिकार है, आप चुनाव लड़िए। ऐसे में कांग्रेस के नेता यदि संजय निरुपम जी रोज टेलीविजन में आकर, सोशल मीडिया में आकर यह बात कहेंगे कि अमोल भैया कीर्तिकर के ऊपर जांच शुरू है, ईडी उनको पकड़ने आई है। देखिए भैया, किसी के ऊपर जांच शुरू होने से दोषी नहीं हो जाता। जिस प्रकार ईडी और सीबीआई का दुरुपयोग केंद्र सरकार कर रही है, सीधी सी बात है कि हमारे उम्मीदवार को डराने के लिए, धमकाने के लिए, दबाव बनाने के लिए कर रही है, इससे वो दोषी नहीं हो जाते। रही बात आपके प्रचार करने की न करने की, वो आपका व्यक्तिगत फैसला होगा। कांग्रेस पार्टी संपूर्ण रूप से महाविकास आघाड़ी में है, Shivsena के उम्मीदवार के साथ है। कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व Shivsena के शीर्ष नेतृत्व के साथ संपर्क में है। आपके ऊपर अन्याय हो रहा है, यदि आपको टिकट नहीं मिल रहा है तो आप कांग्रेस पार्टी से जाकर कहिए, आप कांग्रेस पार्टी पर दबाव बनाइए, न कि टेलीविजन में आकर आप दबाव बनाते हैं। और हम एक महाविकास आघाड़ी में हैं, आप एक ऐसे आरोप लगा सकते हैं कि, अ, हम मदद करेंगे कि नहीं करेंगे। पार्टी मदद करती है ना, पार्टी ने तय किया है कि यह संयुक्त उम्मीदवार है। और आप तो बार-बार कह रहे हैं कि सात दिन के अंदर मैं अपने विकल्प ओपन रखा हूं, इसका मतलब आपकी किसी और दल से बातचीत चल रही है। जब किसी और दल से बातचीत चल रही है, आपके विकल्प खुले हैं, तो आप उस तरफ जाइए, आपको शुभकामना है, लेकिन हमारे उम्मीदवार के प्रति नफरत फैलाने का काम न कीजिए।
हमारी विनिंग सीट है, Shivsena यहाँ से दो बार जीती है। पिछली बार जब संजय निरुपम यहाँ से खड़े हुए थे, उनका जो कांग्रेस का लूजिंग मार्जिन था वो बढ़ाया था उन्होंने। मुंबई नॉर्थ में वो बढ़ा चुके हैं, पांच लाख तक कर चुके हैं। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि हम अपनी विनिंग सीट छोड़ दें क्योंकि कोई एक जन नाराज है, वो हो नहीं सकता, वो गलत होगा और वो महाविकास आघाड़ी के खिलाफ होगा, हमारी पार्टी के खिलाफ होगा, महाराष्ट्र के हित के खिलाफ होगा और देश हित के खिलाफ होगा। तो हमने जो सही हित है, जो हमारी सही मांग है, वो हमने, अ, ये यादी के जरिए जाहिर की है और हम, हम अपने उम्मीदवार को विजयी बनाएंगे। और मैं एक और बात बोल दूं, महाविकास आघाड़ी के सारी पार्टी के कार्यकर्ता नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट असेंबली सीट में अमोल कीर्तिकर जी को जिताने में पूरी तरीके से मेहनत करेंगे, चाहे वो कांग्रेस के हों, वो एनसीपी के हों या हमारे पार्टी के कार्यकर्ता हों।
तुम्ही पाहत आहात VISTA NEWS Marathi.